Finally दोस्तों आप लोगों के लिए शॉर्टलिस्ट करके फाइव बेस्ट टू टन की एयर कंडीशनर लेकर के आ चुका हूं, जो कि आप फोर्टी थाउजेंड से फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के अप्रॉक्स में बाय कर सकते हैं। सो दोस्तों अगर आपका भी बजट सेगमेंट फोर्टी से फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ है तो बिल्कुल ही सही वीडियो पे आए हैं। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा ताकि आपकी भी कंफ्यूजन दूर हो जाए कि आपके घर के लिए कौन सी एयर कंडीशनर जो है बेस्ट ऑप्शन होने वाली है। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। सो दोस्तों बात कर लेते हैं सबसे पहली एसी की। तो आपको बजाज फाइव इन वन देखने को मिलती है, टू टन की स्प्लिट एसी है, थ्री स्टार रेटिंग के साथ आती है। कूलिंग कैपेसिटी देख लिया जाए तो six zero five zero watt की देखने को मिलती है, जो कि वन एटी से one ninety square feet area को जो है आसानी से कवर कर लेता है। रिमोट कंट्रोल आपको देखने को मिलती है, फोर मोड दी गई है, स्लीप मोड दी गई है, आपको इसमें फैन मोड देखने को मिल जाती है और टर्बो मोड आपको इस एसी में देखने को मिल जाती है। बात कर लेते हैं पावर रिक्वायरमेंट की, तो आपको एसी टू थर्टी वोल्ट की देखने को मिलती है और पावर कंजप्शन की बात कर ले तो one two one zero K W H की आपको पावर कंजप्शन देखने को मिल जाती है। कंडेंसर जो दोस्तों इसमें आपको कॉपर वायर की देखने को मिल जाती है। अब बात कर लेते हैं वारंटी की, तो प्रोडक्ट के ऊपर आपको वन ईयर की वारंटी देखने को मिलती है और इसके कंप्रेसर के ऊपर टेन ईयर की वारंटी देखने को मिल जाती है। सो फाइनली दोस्तों बात कर लेते हैं इस एसी की प्राइस की, तो forty two thousand four hundred and ninety rupees में आपको ये एसी देखने को मिल जाती है। सभी एसी के लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दी है, तो आप चेकआउट जरूर कर लीजिएगा बाय करने के लिए। सो, दोस्तों बात कर लेते हैं सेकंड एसी की, तो आपको मार्क बाय फ्लिपकार्ट देखने को मिल जाती है। टू टन की आपको स्प्लिट एसी दी गई है, थ्री स्टार रेटिंग आपको देखने को मिल जाती है। कूलिंग कैपेसिटी आपको सिक्स टू फाइव जीरो की देखने को मिलती है, जो कि two hundred square feet area को आसानी से कवर कर लेती है। रिमोट कंट्रोल देखने को मिलती है, स्लीप और टर्बो दो मोड आपको इस एसी में देखने को मिल जाती है। कंडेंसर कॉइल जो है दोस्तों आपको कॉपर की दी गई है। बात कर लेते हैं पावर रिक्वायरमेंट की, तो आपको एसी टू थर्टी वोल्ट की देखने को मिल जाती है और पावर कंजप्शन की बात कर ले तो one two zero nine watt की आपको पावर कंजप्शन देखने को मिलती है इस एसी की। वन ईयर की आपको प्रोडक्ट की वारंटी देखने को मिल जाती है और टेन ईयर्स की आपको इसके कंप्रेसर पे वारंटी देखने को मिल जाती है। बात कर लेते हैं दोस्तों प्राइस की, तो इसकी प्राइस आपको thirty eight thousand nine hundred ninety nine rupees में देखने को मिल जाती है। प्राइस सेगमेंट दोस्तों ऊपर नीचे होती रहती है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मैंने दे दी है, आप चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। सो दोस्तों बात कर लेते हैं थर्ड एसी की, तो आपको Whirlpool convertible five in one देखने को मिल जाती है। टू टन की आपको स्प्लिट एसी देखने को मिलती है, थ्री स्टार रेटिंग के साथ आती है। Cooling capacity six two five zero watt की है, जो कि two hundred square feet area को आसानी से कवर कर लेती है। रिमोट कंट्रोल देखने को मिलती है और इस एसी में आपको फैन मोड, स्लीप मोड और टर्बो मोड थ्री मोड देखने को मिल जाती है। बात कर लेते हैं दोस्तों कंडेंसर की, तो आपको कॉपर कॉइल देखने को मिलती है और पावर रिक्वायरमेंट की बात कर ले तो टू थर्टी वोल्ट की आपको पावर रिक्वायरमेंट है और पावर कंजप्शन की बात कर ले तो one two zero nine watt की आपको पावर कंजप्शन इस एसी में देखने को मिलती है। वन ईयर की वारंटी देखने को मिल जाती है और फाइव ईयर्स की वारंटी आपको इसके कंप्रेसर पे देखने को मिल जाती है। प्राइस सेगमेंट की बात कर लिया जाए तो forty two thousand nine nine hundred ninety rupees में आपको देखने को मिल जाती है। सो दोस्तों वीडियो आप लोगों को कैसी लग रही है कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आ रही हो, इन्फॉर्मेटिव लग रही हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। आप लोग वीडियो को लाइक करना भूल जाते हैं तो वीडियो को पहले लाइक कीजिए, सबसे पहले वीडियो को लाइक कीजिए, उसके बाद आगे वीडियो में बढ़ते हैं। लाइक कर देंगे, चलिए आगे बढ़ते हैं। सो दोस्तों बात कर लेते हैं फोर्थ एसी की, तो आपको वोल्टास वेक्ट्रा इलाइट देखने को मिलती है। टू टन की आपको स्प्लिट एसी देखने को मिल जाती है और थ्री स्टार रेटिंग के साथ आती है। कूलिंग कैपेसिटी आपको सिक्स थाउजेंड what की है, जो कि टू हंड्रेड से to twenty square feet area को आसानी से कवर कर लेती है। रिमोट कंट्रोल देखने को मिल जाती है और इसमें आपको तीन मोड देखने को मिलती है, एक आपको स्लीप मोड, फैन मोड, एक आपको एनर्जी सेव मोड इस एसी में देखने को मिल जाती है। बात कर लेते हैं कंडेंसर की, तो आपको कॉपर कॉइल देखने को मिल जाती है। और पावर रिक्वायरमेंट की बात कर ले तो टू ट्वेंटी वोल्ट की आपको पावर रिक्वायरमेंट है और पावर कंजप्शन की बात कर लिया जाए तो one two zero nine watt की आपको पावर कंजप्शन इस एसी में देखने को मिल जाती है। वन ईयर की आपको प्रोडक्ट की वारंटी देखने को मिलती है और टेन ईयर्स की आपको इसके कंप्रेसर की वारंटी देखने को मिल जाती है। प्राइस सेगमेंट की बात कर लिया जाए तो forty five thousand seven hundred fifty है, लेकिन दोस्तों कार्ड लगाने के बाद ये एसी आपको डायरेक्टली फोर्टी टू थाउजेंड के अप्रॉक्स देखने को मिल जाती है। सो दोस्तों वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले पाने के लिए suryanandbhai चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे जरूर कर लीजिएगा, ताकि हम जैसे वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप वीडियो को मिस ना कर सके। चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सो दोस्तों बात कर लेते हैं सबसे आखिरी एसी की, तो आपको गोदरेज की इन्वर्टर एसी देखने को मिलती है। टू टन की आपको स्प्लिट एसी देखने को मिल जाती है, थ्री स्टार रेटिंग के साथ आती है। Cooling capacity six two five zero की है, जो कि आपको टू हंड्रेड से to twenty square feet area को आसानी से कवर कर लेती है। रिमोट कंट्रोल आपको देखने को मिल जाती है, कूल मोड, फैन मोड और आपको energy save mode, three mode आपको इस एसी में देखने को मिलती है। कंडेंसर आपको कॉपर कॉइल की देखने को मिल जाती है और power requirement two thirty volt की है। Power consumption one two nine six watt की देखने को मिल जाती है। वन ईयर की प्रोडक्ट वारंटी और टेन इयर्स की आपको कंप्रेसर की वारंटी देखने को मिल जाती है। प्राइस सेगमेंट की बात कर लिया जाए तो forty two thousand nine hundred ninety nine rupees में आपको इस एसी की प्राइस सेगमेंट देखने को मिल जाती है। सो दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी एसी की प्राइस सेगमेंट की लिस्ट जो है मैंने दे दी है और साथ ही में बाइंग लिंक भी दे दी है, तो आप चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। और आपको कौन सी एसी पसंद आई हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। सो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए suryanandbhai चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर जरूर कर लीजिएगा, ताकि हम जैसे वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप इन्फॉर्मेटिव वीडियो को मिस ना कर सकें। चलिए दोस्तों आप लोग से मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।